नमस्कार दोस्तों, target high सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एम्स के द्वारा एक बार फिर से परमानेंट भर्ती विज्ञापन आ चुका है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है परमानेंट। दोस्तों, इसमें आपको पोस्टिंग दी जाएगी। पोस्ट की बात करें तो पैरामेडिकल स्टाफ, साथ में दोस्तों नर्सिंग स्टाफ के लिए ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। अन्य कई इसमें पोस्ट शामिल हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और दोस्तों, आप हमसे टेलीग्राम चैनल भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। दोस्तों, हमारे द्वारा जितने भी वैकेंसी की जानकारी दी जाती है वो सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। ये भर्ती विज्ञापन दोस्तों अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान All India Institute of Medical Science Bhubaneswar से जारी किया गया है, एम्स भुवनेश्वर से। और फर्स्ट जुलाई को दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है, एक जुलाई को। और इसमें आपको आवेदन करने के लिए थर्टी डेज का समय दिया जा रहा है। आप जुलाई के लास्ट डे तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और इसमें देख सकते हैं vacancy notice for various post B and C post रहने वाले हैं, ग्रुप बी और ग्रुप सी के। तो इसमें देख लेते हैं हम कौन-कौन से पोस्ट शामिल हैं। दोस्तों, हम पैरामेडिकल और नर्सिंग स्टाफ की बात करेंगे तो फोर्थ नंबर में देख सकते हैं C S S D technician के लिए रहने वाला है, ग्रुप बी का पोस्ट है। लेवल सी का सिक्स का आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें तीन शामिल है। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें डाइटिशियन के लिए है, इसमें हेल्थ एजुकेटर के लिए रहने वाला है। और वार्डन के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल है, हॉस्टल वार्डन के लिए। और medical recorder, medical social worker, medico social worker के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल है। साथ में पब्लिक हेल्थ नर्स के लिए पोस्ट शामिल है। रेडियोग्राफिक टेक्नीशियन के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल कर लिया गया है। लेवल सिक्स का आपको सैलरी दिया जाएगा। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें छः शामिल है। और radiotherapy technician, senior Hindi officer, और इसमें दोस्तों ट्वेंटी फाइव नंबर पे देख सकते हैं सीनियर नर्सिंग ऑफिसर के लिए रहने वाला है, staff nurse के लिए। और इसमें नर्सिंग वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। आपको सैलरी देख सकते हैं लेवल एट का मिलने वाला है। नाइन्टी वन टोटल इसमें पोस्ट शामिल है। नेक्स्ट हम बात करें दोस्तों TB and chest disease health assistant के लिए, टेक्निकल ऑफिसर, डेंटल टेक्नीशियन के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल है। और टेक्नीशियन, टेक्निकल ऑफिसर में technical supervisor, medical lab technology, lab technician के लिए पोस्ट शामिल है। नंबर ऑफ पोस्ट तीन शामिल है इसमें। ऑपरेशन थिएटर के लिए भी इसमें एनेस्थीसिया वाले कैंडिडेट के लिए इसमें पोस्ट शामिल है।
और देख सकते हैं दोस्तों dark room assistant, data entry operator, नीचे और भी बहुत सारे पोस्ट शामिल हैं। Lab Attendant के लिए ग्रेड सेकंड के लिए पोस्ट है, Lab Technician के लिए देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट एक है, Lab Attendant के लिए 41 टोटल इसमें पोस्ट शामिल कर लिया गया है। और इसमें Pharmacist के लिए भी पोस्ट शामिल है, देख सकते हैं आप। फार्मा केमिस्ट या केमिकल एग्जामिनर के लिए Pharmacist ग्रेड सेकंड में टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल 27 इसमें पोस्ट शामिल है और प्लम्बर साथ में अदर कई पोस्ट शामिल कर लिया गया है। तो दोस्तों इसमें हम देख लेते हैं क्वालिफिकेशन क्या मांगा। 72 अलग अलग पोस्ट के लिए दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। और टोटल पोस्ट की बात करें तो देख सकते हैं आप 775 टोटल इसमें पोस्ट शामिल है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्वालिफिकेशन का, तो डायरेक्टली हम पैरामेडिकल और नर्सिंग की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम CSSD technician का देख लेते हैं। तो इसमें आपके पास जो BSc माइक्रोबायोलॉजी या मेडिकल टेक्नोलॉजी में होना चाहिए, साथ में आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए सेम फील्ड में। 200 बेडेड हॉस्पिटल में अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आपके पास staff nurse का एक ग्रेड का रजिस्ट्रेशन विथ टू इयर्स का एक्सपीरियंस है सेम फील्ड में, तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। डाइटिशियन की बात करें दोस्तों तो सेम आपसे एज लिमिट मांगा जा रहा है, पैंतीस वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। और आपके पास MSc home science food and nutrition में ये डिग्री होना चाहिए, मास्टर डिग्री, या फिर आपके पास क्लिनिकल न्यूट्रिशन एंड डाइटिशियन में ये डिग्री है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों हम बात कर लेते हैं Lab Technician और Pharmacist नर्सिंग स्टाफ के लिए। तो दोस्तों सीनियर नर्सिंग ऑफिसर की बात करें तो 35 इयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है और क्वालिफिकेशन में आपके पास बीएससी नर्सिंग फोर ईयर का कंप्लीट होना चाहिए, या फिर आपके पास बीएससी पोस्ट सर्टिफिकेट है या BSc nursing post basic two years का कोर्स कंप्लीट है। साथ में दोस्तों आपके पास जो कैंडिडेट दो साल का कोर्स कंप्लीट किए हैं उनको थ्री ईयर का इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। देख सकते हैं three year experience as a staff nurse grade second में आपके पास हंड्रेड बेड के हॉस्पिटल में ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यदि आपके पास फोर ईयर का बीएससी नर्सिंग कंप्लीट है तो आपको इसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो टीबी एंड चेस्ट डिसीज के लिए रहने वाला है। इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन में बीएससी ऑनर्स नर्सिंग वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, या फिर आपके पास डिप्लोमा है इन नर्सिंग में जीएनएम का कोर्स कंप्लीट है दोस्तों आपके पास, तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और सेम फील्ड में आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों टेक्निकल ऑफिसर में डेंटल टेक्नीशियन की बात करें तो आपके पास डेंटल टेक्नीशियन का डिप्लोमा होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और आपका रजिस्ट्रेशन होना भी चाहिए पैरामेडिकल काउंसिल में। आएंगे साथ में आपसे फाइव ईयर का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, सेम फील्ड में आपके पास ये एक्सपीरियंस होना चाहिए। और नीचे और भी बहुत सारे पोस्ट हैं, हम बात करेंगे टेक्निकल ऑफिसर में ऑपरेशन थिएटर एनेस्थीसिया वाले के लिए। तो इसमें आपके पास सेम फील्ड में दोस्तों OT Technician का डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास ऑपरेशन थिएटर में। और यदि आपके पास टेन इयर्स का एक्सपीरियंस है सेम फील्ड में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों Lab Technician के लिए। तो दोस्तों 48 नंबर में देख सकते हैं, 48 और 49 में सबसे पहले Lab Attendant की बात करें तो इसमें आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ, साथ में आपके पास diploma in medical lab technology में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। डीएमएलटी का कोर्स कंप्लीट किए हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। सेम दोस्तों आपसे Lab Technician के लिए भी यही क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, ट्वेल्थ पास साइंस सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए या फिर आपके पास diploma in medical lab technology में है, डीएमएलटी कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको दोस्तों 21 से 30 इयर्स इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। और बात कर लेते हैं दोस्तों Pharmacist के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं 59 में फार्मा केमिस्ट या केमिकल एग्जामिनर के लिए आपसे क्वालिफिकेशन में डिप्लोमा मांगा जा रहा है। सेम फील्ड में दोस्तों आपके पास अगर एक्सपीरियंस सॉरी ये डिप्लोमा है फार्मेसी में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों आपके पास रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, फार्मेसी काउंसिल में आपका ये रजिस्ट्रेशन है तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। Pharmacist ग्रेड सेकेंड में सेम आपसे वही क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, आपके पास डिप्लोमा इन फार्मेसी में होना चाहिए। डी फार्मा का कोर्स अगर आपके पास कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों बी फार्मा वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपका फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए। और दोस्तों इसमें प्लम्बर के लिए भी पोस्ट है, हम Pharmacist. इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों रेडियोग्राफर के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं 22 नंबर पे Radiography टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट का भी पोस्ट शामिल है। और आपके पास क्वालिफिकेशन में बीएससी ऑनर्स से होना चाहिए, थ्री इयर्स का कोर्स, या फिर दोस्तों आपके पास सेम फील्ड में डिप्लोमा है, डिप्लोमा इन Radiography में डी एक्सरे का कोर्स कंप्लीट है दोस्तों आपके पास, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए रिलेटेड फील्ड में, अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। पब्लिक हेल्थ नर्स के लिए जो पोस्ट है दोस्तों उसमें आपके पास क्वालिफिकेशन में बीएससी ऑनर्स नर्सिंग में होना चाहिए, सेम फील्ड में आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और Radiography टेक्नीशियन, रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की बात करें तो आपके पास दोस्तों डिप्लोमा इन Radiography या रेडियोलॉजी में होना चाहिए, सेम फील्ड में आपके पास ये डिग्री या डिप्लोमा है। बीएससी ऑनर्स वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। रेडियोथेरेपी या रेडियोलॉजी वाले आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। 21 से 35 वर्ष इस आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों डार्क रूम असिस्टेंट के लिए। तो इसमें देख सकते हैं थर्टी सेवन में dark room assistant grade second में आपके पास क्वालिफिकेशन में दोस्तों डिप्लोमा इन Radiography में होना चाहिए, डी एक्सरे का कोर्स आपके पास कंप्लीट होना चाहिए और वन ईयर का रिलेटेड फील्ड में आपसे एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। सेम फील्ड में आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और भी इसमें बहुत सारे पोस्ट हैं दोस्तों, ये पीडीएफ डाउनलोड करके आप देख लीजिएगा अच्छे से। अब बात कर लेते हैं आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई आपको ऑनलाइन के माध्यम से करना होगा, इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको आवेदन करना होगा और आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ीस में फॉर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन हज़ार रुपये आपको फ़ीस पे करना होगा। S C S T E W S candidate के लिए चौबीस सौ रुपये आपको इसमें फ़ीस देना है और आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही आवेदन करना होगा। देख सकते हैं इसमें आपको बताया जा रहा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको लिंक दिया जा रहा है। इस वेबसाइट के माध्यम से आपको आवेदन करना होगा एम्स भुवनेश्वर के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। और बात करें दोस्तों लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट इसमें थर्टी डेज का आपको समय दिया जा रहा है। जब ये भर्ती विज्ञापन जारी हुआ उसके थर्टी डेज तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। भर्ती विज्ञापन एक जुलाई को पब्लिश किया गया था, आपको तीस जुलाई तक समय दिया जा रहा है, थर्टी जुलाई इसका लास्ट डेट रहने वाला है। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन आपका रिटन एग्जाम के माध्यम से होगा। इसमें देख सकते हैं मेथड ऑफ सिलेक्शन में selection in any post mention in this advertisement will be made based on the performance of the candidate in CBT के माध्यम से दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आपका इसमें सिलेक्शन होगा। और इसकी जानकारी दोस्तों जल्द ही आपको दिया जाएगा। The detail of scheme of syllabus of computer based test will be notify soon. जल्द ही इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे इसकी जानकारी आ तो आपको इसकी जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल में वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ में आप हमसे टेलीग्राम चैनल भी में जुड़ सकते हैं, वहाँ से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you.